हाथ की अंगुली की लंबाई से जाने कैसा रहेगा आपका जीवन हर किसी के हाथों की अंगुलीों की लंबाई अलग होती है लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये आपके स्वभाव के बारे में काफी कुछ बता सकती हैं मेरे प्यारे साथियों स्वागत है आपका संसकारी मनुष्य में यहां आपको हिंदु धर्म, कर्म और आस्था का अध्भुत ज्यान प्राप्थ होगा तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें तो चलिए शुरू करते हैं क्या आप जानते हैं, अंगुलियों की लंबाई से किसी इनसान के स्वभाव की जानکारी हासिल की जा सकती है अगर आप किसी से प्यार कर रहे हैं, या पार्टनर्शिप करने वाले हैं या फिर आप शादी का रिष्टा पक्का करने के बारे में सोच रहे हैं तो एक बार बस सामने वाले की अनामिका अंगुली और उसके साथ की तरजनी अंगुली ध्यान से देख लेए अंगुली की लंबाई देखकर आप आसानी से उसके बारे में ये पता कर सकते हैं कि वो प्यार में कितना इमानदार होगा काम को कितनी निष्ठा से कर पाएगा या पाएगी मुसीबत में आपका साथ देगा या देगी की नहीं स्वभाव के गुस्सैल होगा या होगी तो आएए जानते हैं समुद्र शास्त्र का ये बेहद आसान तरीका एक जब अनामिका तरजनी से बड़ी हो जिन लोगों की अनामिका उनकी तरजनी उंगली से बड़ी होती है ऐसे लोग आकर्शक और दबंग स्वभाव वाले होते हैं इस तरह के लोग बिना ठके और रुके अपने लक्षे को प्राप्त करने के लिए निरंतर कार्य करते रहना पसंद करते हैं ऐसे लोगों को अपने आप से बातें करना ज्यादा सहज लगता है इसके अलावा ये स्वभाव से आकरामक और मुसीब्तों का डट कर सामना करने वाले भी होते हैं वैसे ज्यादातर समय इनका स्वभाव दयालू ही होता है दो जिनकी तरजनी अनामिका से बड़ी हो ऐसे लोग जिनकी तरजनी उंगली उनकी अनामिका से बड़ी हो ऐसे लोगों को अपने काम पूरे विश्वास के साथ करने की आदत होती है ऐसे लोग शांती से अपना काम करना पसंद करते हैं लेकिन इसका मतलब यह बिलकुल नहीं है कि ये स्वभाव से इंट्रोवर्ट होते हैं। ऐसे लोगों का अपने काम पर ज्यादा फोकस रहता है। इन्हें काम के दौरान बीच में किसी तरह की कोई डिस्टर्बेंस नहीं पसंद होती। ये अपने काम से खुश रहते हैं और इन में हमेशा आगे बढ़ते रहने की चाहत बनी होती है। तीन जिनकी तरजनी और अनामिका की लंबाई समान हो। जिन लोगों की अनामिका और तरजनी उंगली समान लंबाई लिये होती है, उन लोगों को किसी तरह के जमेले में पढ़ना पसंद नहीं होता है। जानत बैठे रहेंगे। तो ये जानने के बाद अब आप आसानी से किसी की उंगली देखकर उसके बारे में काफी जानकारी पासकते हैं। वैसे आपको बता दें कि ये सारी जानकारी समुद्रशास्त्र में दिये ज्यान पर आधारत है। तो मेरे प्यारे साथियों यहां द